kolkata आरजीकर हॉस्पिटल में एक लेडी डॉक्टर का गैंग रेप और मर्डर का कांड हुआ। यह खबर पूरे भारत को झकझोर के रख दिया। दोस्तों, सीबीआई के प्रयास और उसके काम करने का तरीका से ये तो पता चल गया कि कुछ और देरी हो सकता है, लेकिन एक एक मुजरिम को पकड़कर फांसी के फंदे तक पहुंचा के ही दम लेगा। दोस्तों, निर्भया गैंग रेप वाला मामला में तो सिर्फ तीन को ही फांसी लगा था, लेकिन ये डॉक्टर बिटिया के साथ दरिंदगी करने वाला लगभग दस आरोपी भी फांसी के फंदे पर लटकेंगे। दोस्तों, यह वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि अगर यह वीडियो आप पूरा देखेंगे तो यूट्यूब वीडियो को बहुत आगे तक पहुंचाएगा और रेफ करने का मानसिक सोच रखने वाले थर थर कांप जाएंगे और इससे रेफ, हत्या और क्राइम भी काफी हद तक कम हो जाएगा। रेप मर्डर करने वाले मुजरिम को लगता है कि सजा तो हम काट लेंगे, लेकिन फांसी की सजा जो आपको आसान लगता है वह आज मैं बताने जा रहा हूं कि फांसी की सजा कैसे दी जाती है, उसमें मुजरिम कैसे तड़प तड़प के मरता है और अगर मुजरिम फिर भी नहीं डर रहा है तो आज के वीडियो में फांसी के सजा कैसे दी जाती है ये पूरा डिटेल में बताऊंगा। विश्वास मानिए आपके रोंगटे कांप जाएंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखकर इसे शेयर जरूर कीजिएगा उन दरिंदों को जो गलत सोच रखते हैं। दोस्तों, भले ही अपने इंडिया में जुर्म की सजा लेट मिले मगर मिलती जरूर है। अपराधी भारत के कानून से भाग सकते हैं लेकिन बच नहीं सकते। आपको बता दें कि भारत में सबसे खतरनाक सजा फांसी की सजा मानी जाती है। बीते सालों में भारत में भी बहुत से लोगों को फांसी दी गई है। अधिकतर लोगों को यह बात पता नहीं होती कि फांसी दी कैसे जाती है और एक सवाल भी पहले उठता है कि क्यों हमेशा सूर्योदय से पहले फांसी दी जाती है, क्यों फांसी देते वक्त कैदी जल्लाद को देख नहीं पाता। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में आज आपको बताएंगे कि फांसी देने वाला दिन कैसा होता है, कैसे देश में मुजरिम को फांसी दी जाती है। पर वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर जरूर सिलेक्ट कर दीजिए। फांसी की सजा दुनिया की सबसे खतरनाक सजा है, क्योंकि ये सजाए मौत है। दुनिया में शायद कोई ही ऐसा होगा जो खुद फांसी पर लटकते हुए देखना चाहता हो। वही जो लोग किसी अपराधी के फांसी की तैयारी करते हैं, सोचिए उनकी क्या सिचुएशन होती होगी, क्योंकि जिंदा आदमी की मौत की तैयारी करना सबके लिए बहुत मुश्किल है। खास तौर पर जल्लाद के लिए फांसी के लेकर बहुत सी बात है जो। चलिए दोस्तों, बात करते हैं फांसी दी कैसे जाती है। दोस्तों, हर राज्य का अपना अलग कानून होता है। दिल्ली के जेल मैनेजर के मुताबिक दिल्ली तिहाड़ जेल मुजरिमों को सजा दिलाने के लिए फेमस है।
दिल्ली के तिहाड़ जेल नंबर तीन में फांसी दी जाती है। फांसी की तारीख और जगह लिखी होती है। इसे ब्लॉक ऑफ डीसली कहा जाता है। इसकी चारों ओर बॉर्डर पर काले रंग का बॉर्डर बना होता है, क्योंकि फांसी की सजा देने का इसी तरह से प्रोसेस है। मुजरिम को फांसी की सजा सुनाने के बाद मुजरिम चाहे तो राष्ट्रपति के पास दया याचिका लगा सकता है, जिसमें बहुत बार मुजरिम को सजा माफ या सजा कम भी हो जाता है। पर अगर राष्ट्रपति दया याचिका खारिज कर दे तो मुजरिम को फांसी होना तय है। कई बार महीना या सालों का वक्त लग जाता है, लेकिन अक्सर मुजरिम को फांसी की सजा सुनाने के बाद चौदह दोनों का समय दिया जाता है। कैदी को चौदह दिन पहले ही फांसी की तारीख या समय बता दिया जाता है। फांसी की सजा से पहले कैदी को चौदह दिन का समय दिया जाता है। उसमें कैदी अपने परिवार वालों से मिल सकता है। कोर्ट से डेथ वारंट आने के बाद कैदी को फांसी कोठी में शिफ्ट कर दिया जाता है, जिसके बाद शुरू होती है कैदी को फांसी देने की प्रक्रिया। जब कोर्ट से कैदी को फांसी की सजा सुनाई जाती है तो पहले कैदी को डेंट सेल में रखा जाता है, लेकिन फांसी की प्रक्रिया स्टार्ट होने से पहले कैदी को जीस कोठी में लाया जाता है। वह एक काल कोठी जैसी होती है जो बहुत छोटा सा कमरा होता है, जिसमें अंधेरा ही अंधेरा होता है, जिसमें एक कंबल और पीने का पानी होता है और समय समय पर कैदी को खाना पीना दिया जाता है। उसे फांसी कोठी कहा जाता है। फांसी कोठी में कैदी के अलावा किसी को जाने का परमिशन नहीं होता। उसे फांसी कोठी जेल के बाकी सेल्स की तरह जेल में नहीं होती, बल्कि यह नॉर्मल जेल से दूर बनाई जाती है। बात कहे अगर तिहाड़ जेल के जो अंग्रेजों के सामने में ही तिहाड़ जेल नक्शे में फांसी कोठी बनाया जाता है, जिस हिसाब से फांसी कोठी का निर्माण हुआ, ये फांसी कोठी बिहार में जेल नंबर तीन में कैदियों के बराख से बहुत दूर सुनसान जगह पर बनाई गई है। जेल में क्या गतिविधि चल रही है, इसके बारे में फांसी कोठी में रह रहे कैदी, वहां के सिक्योरिटी गार्ड की कोई खबर नहीं होती। फांसी कोठी किसी आम सेल की तरह नहीं होती। ये इतनी खतरनाक होती है कि कैदी जैसे ही इसमें जाता है कि उसी समय से उसे अपनी मौत का एहसास होने लगता है। अगर हम ये कहें कि यह कमरा किसी मौत के कुएं से कम नहीं है तो यह गलत नहीं होगा। दोस्तों, काल कोठी या डेट सेल में कैदी की सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा जाता है। फांसी के सजा के बाद से फांसी वाले दिन तक कैदी को किसी भी प्रकार के ऐसे कपड़े पहने नहीं दिया जाता है जिससे वह खुद को नुकसान पहुंचा सके। डेथ सेल के कैदियों को बाकी और चीज तो छोड़िए, पायजामे का नारा तक पहनने नहीं दिया जाता। तिहाड़ जेल में नंबर तीन में जिस बिल्डिंग में फांसी होती है, इस बिल्डिंग में लगभग सोलह डेट सेल है।
डेट सेल में कैदी को अकेला रखा जाता है, उसके साथ कोई भी मौजूद नहीं होता। जब कैदी को फांसी होने वाली होती है तब 24 घंटे के बीच कैदी को आधा घंटा टहलने के लिए परमिशन दी जाती है। फांसी हमेशा सूर्योदय से पहले दी जाती है। फांसी का वक्त सुबह का इसलिए तय किया जाता है क्योंकि जेल मैनुअल के तहत जेल के सभी काम सूर्योदय के बाद किए जाते हैं। फांसी के कारण जेल के बाकी काम पर असर न पड़े, इसलिए ऐसा टाइम चुना जाता है। फांसी वाले दिन मुजरिम को नहलाया जाता है और उसे पहनने के लिए नए कपड़े दिए जाते हैं। दोस्तों, जब मुजरिम को फांसी के लिए ले जाया जाता है, इस वक्त उसकी दोनों हाथों को पीछे की तरफ बांध दिया जाता है। फांसी की सजा पाने वाले इंसान के नीचे एक सफेद घेरा बनाया जाता है, उसी में कैदी को खड़ा किया जाता है। इस निशान के ठीक ऊपर ही लगाने वाला फंदा लगा रहता है। इसके अलावा फांसी देते वक्त कैदी के दोनों पैरों को भी बांध दिया जाता है। दोस्तों, अक्सर लोगों के मन में सवाल आता है कि जब कैदी को फांसी दी जाती है तो उसका मुंह क्यों ढका रहता है। एक्चुअली दोस्तों, अक्सर जब लोग अपनी मौत सामने देख लेते हैं तो उनकी सांसें ऊपर नीचे होने लगती हैं। अपनी मौत और जल्लाद के सामने देखकर कैदी घबराए नहीं, इसी वजह से कैदी को काल कोठी से लाते वक्त ही मुंह ढक दिया जाता है। जहां फांसी होने वाली होती है वहां कैदी की आखिरी इच्छाओं का सम्मान किया जाता है। अगर कोई कैदी फांसी होते वक्त अपनी वसीयत लिखवाना चाहे तो वहां मौजूद मजिस्ट्रेट वसीयत लिखते हैं। इसके अलावा अगर मुजरिम चाहता है कि उसकी फांसी के वक्त वहां पंडित मौलवी आदि मौजूद हो तो वह भी इंतजाम करवाया जाता है। दोस्तों, फांसी देने की प्रक्रिया में फांसी का सामान का भी बहुत बड़ा रोल होता है। फांसी के सामान में खटका, रुमाल, रस्सी, सफेद घेरा और बोरा होता है। दोस्तों, सभी सामान फांसी की प्रक्रिया में बहुत जरूरी होता है। आपको बता दें कि फांसी में काम आने वाले रस्सी कोई मामूली रस्सी नहीं होती, बल्कि उस रस्सी को आर्डर से बनवाया जाता है। किसी भी मुजरिम को फांसी पर लटकाने से पहले जल्लाद कैदी के वजन का एक पुतला लटकाकर ट्रायल करता है और उसके बाद फांसी देने वाली रिकार्ड को ऑर्डर दिया जाता है। इसके बाद फांसी से एक दिन पहले रस्सी पर रेत का बोरा लटकाकर देखा जाता है, जो कि कैदी के वजन से डेढ़ गुना ज्यादा होता है। खटका फांसी देते वक्त खींचने वाला लीवर होता है, जिसे जल्लाद की भाषा में खटका कहते हैं। उसके खींचते ही जिस तख्ते पर कैदी खड़ा होता है वह लकड़ी का तख्ता खुल जाता है और कैदी का शरीर नीचे कुएं में रस्सी के साथ लटक जाता है। फांसी के वक्त जो रुमाल इस्तेमाल किए जाते हैं उनका रंग लाल या काला या फिर सफेद होता है। इस रुमाल से जेलर जल्लाद को फांसी के लिए लीवर खींचने का इशारा करता है। फांसी देते वक्त वहां पर एकदम सन्नाटा होता है और जेलर भी जल्लाद को इशारा करता है, क्योंकि अगर वह बोलेगा तो कैदी को पता चल जाएगा। इस वजह से कैदी घबरा जाता है। ऐसा ना हो, इसलिए जेलर जल्लाद को इशारा करता है।
दोस्तों, जब कैदी को फांसी दी जाती है तब किसी भी कैदी को फांसी देने वाले जल्लाद का चेहरा नहीं दिखाया जाता। फांसी के वक्त जल्लाद के अलावा तीन अधिकारी मौजूद होते हैं। ये तीन अफसर जेल सुप्रिंटेंडेंट, मेडिकल ऑफिसर और मजिस्ट्रेट होते हैं। जल्लाद फांसी देने से पहले उसके कान में कहता है कि मुझे माफ कर देना, मैं तो एक सरकारी कर्मचारी हूं, कानून के हाथों मजबूर हूं। इसके बाद अगर मुजरिम हिंदू है तो जल्लाद उसे राम राम बोलता है, जबकि अगर मुस्लिम है तो उसे आखिरी दफा सलाम कहता है। इतना करने के बाद जल्लाद लीवर खींच देता है। मुजरिम के पैर के नीचे से तख्ता हट जाता है और मुजरिम लटक जाता है और मुजरिम को तब तक लटकाया जाता है जब तक उसकी जान न चली जाए। उसके बाद डॉक्टर मुजरिम को चेक करते हैं और मौत की पुष्टि होने की जरूरी प्रक्रिया पूरी की जाती है और बाद में मुजरिम के शव को उसके परिजनों को सौंप दिया जाता है। तो दोस्तों, यह थी फांसी की पूरी प्रक्रिया। आपको फांसी की सजा को लेकर क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं और हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।